तो स्टूडेंट, CUET एग्जाम की डेट अनाउंस हो चुकी है। ये NTA की वेबसाइट पे और CUET की वेबसाइट पे दोनों पे आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो CUET एग्जाम आपका जुलाई मंथ और अगस्त दो मंथ्स में होगा, ठीक है। जुलाई में जो आपकी एग्जाम डेट आई है वो 15 जुलाई, 16 जुलाई, 19 और 20 जुलाई, ठीक है। मींस जुलाई के अंदर आपको 4 डेज में ये एग्जाम होगा, ठीक है। और अगस्त में आप क्या फोर्थ अगस्त, फिफ्थ अगस्त, सिक्स्थ अगस्त, सेवन्थ अगस्त, एट अगस्त और टेंथ अगस्त, ठीक है। तो जुलाई में आपकी 4 डेज में एग्जाम होगा और अगस्त में आपका होगा ये 6 डेज में एग्जाम, ठीक है। तो आप अपनी तैयारी शुरू कर दें। आपको या हमें किसी को नहीं पता होगा कि आपका एग्जाम जुलाई में होगा या अगस्त में होगा। अगर जुलाई में है तो मीन्स आपके पास एग्जाम के डेज कम है, और अगर अगस्त में है तो नेचुरली आपको कुछ एक्स्ट्रा डेज मिल जाते हैं प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ये नहीं है कि आपका के जो जुलाई में देंगे उनको थोड़ा कम फायदा होगा या अगस्त में देंगे उनको कम फायदा होगा। ये रैशनल, रैशनलाइजेशन का कुछ प्रोसेस होता है, उसके हिसाब से इसमें से कुछ सिलेक्शन होती है, ठीक है। और CUET ने, NTA ने क्या किया है, रजिस्ट्रेशन भी ओपन किया है। 23 तारीख मीन्स आज नौ, नौ बजे सवेरे से लेकर क-, 24 तारीख रात को 11:50 तक आप अपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म के अंदर करेक्शन भी कर सकते हैं, और अगर किसी ने अभी तक नहीं भरा है उस, वो इस फॉर्म को भर भी सकता है। तो ये आपके पास एग्जाम डेट्स हैं। टोटल रजिस्ट्रेशन जो अभी तक हुए हैं वो nine lakh fifty thousand eight hundred four means नौ लाख पचास हजार आठ सौ चार आपके पास टोटल अभी तक रजिस्ट्रेशन हुए हैं। और जो टोटल यूनिवर्सिटीज पार्टिसिपेट कर रही हैं 86 हैं, उसके अंदर 43 सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, थ्री थर्टीन आपके पास स्टेट यूनिवर्सिटी है, 12 डीम्ड है और 18 प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं आपके पास, ठीक है बात। तो अपनी तैयारी को थोड़ा तेज कर दें, ठीक है। अगर नहीं शुरू की है तो करना स्टार्ट कर दें क्योंकि डेट अनाउंस हो चुकी हैं, ठीक है। तो इस वीडियो को आप शेयर करें, लाइक करें ताकि दूसरे स्टूडेंट्स को भी पता चले। और अगर आप नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।